हेलो प्रेंश आपका वेलकम है मेरी यूटूब पूजाजादान चैनल पर आज मैं आपके साथ सेर करने वाली हूं बहुत प्यारा गला ये दिकी बहुत ही प्यारा लोग देता ये पहन करके बहुत ही संदर बहुत ही इजी गले की डिजाइन है मैं आज आपको पताने वाली हूँ बहुत इजी तरीके से और आप मेरे चैनल पर नुई है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए, कमेंट करके भी बताईएगा कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ये देखिए, बहुत ही इजी तरीके से गला हमारा बन के तियर हो जाता है वी सेब में इतना प्यारा लुक देता है इस तरीके से रखोंगे, डवल फोल्ड करके इस तरीके से रख लेना है मैं यहां से गली की चौड़ा इना आप रही हो, तो मैं यहां पे गली की चौड़ा इतीन इंच ले रही हो अब में गली की लम्माई लूँगी हैं से 11 इंच अगर आपको गली की लम्माई कम पेहना पसंद करती हैं लम्माई तो आप 10 भी ले सकती नौ भी ले सकती मैंने यहां पर 11 लिया है यह सिल करके हमारा 10 इंच का त्यार होगा तो दीगे इसे में इस कौने पर रखूंगी यहां पर इसे में इस कौने से मिलातूँ इस तरीके से अब यहां चौक से सीधा लाइन कीच दूंगी इस तरीके से कौने से कौने तक इंची टैप को अच्छी तरीके से पकड़ते हुए चौक से निशान कर देना है इदी की इस तरीके से हम इसे इस तरीके से करके हाँ से इस तरीके से करूंगी इस तरीके से कर देना है देखिए हमारा इस तरब भी छपके त्यार है तो मैं इसे चौक से गहरा कर लीती हूँ से अच्छी तरीके से देखेगा आपको इस तरीके से कर लेना है हमें यहां पर बिलाउज को रखोंगी हमें इसकी ऊपर से अस्तल को रखोंगी इस पर में गले के डियान बना कर रखिए अच्छी तरीके से मिला कर रखना है अगर आप नहीं है सिलाई सी करें तो आप इससे पहले पिन से पिन अप कर लें उससे किसके गानी आप सुई धागे सकती सिलाई कर लें अब देखिए मैं यहां पर इस चौक से निसान किया ता मैं इस पर उस सिलाई लगा दूंगी देखिए मैंने यहां पर सिलाई कर लिए तो मैंने इसे पलट कर रख लिए और मैं यहां से सिलाई कर दूंगी तो ध्यां रखने हैं आपको अपने सिलाई की है उससे आदा इंच याद इंच से थोड़ा कम कम छोड़ते हुए हमें यहां से कट कर लेना है ध्यां रखना कि सिलाई ना कट रहे है कि अब तक नेज़े में निकट कर लिया है और इसे यहां से अठा देंगे कपरे को कि इस प्हेले हमें एक चोटा साकत लगाना है उसके बास में सारे में पेश तक हमें टोटे हूप ya तयाना है तिया प्वरक है आपको हिए सेलाही ना कट सही तरी के से छूटा छूटा कट लगाना calories है झे कि देखी में यहां पर सब पेकट ला लिया है तो हम मैं इसे पलट के सीधा कर देती हूँ कि देखी से मैंने पलट के सीधा कर लिया है और इस गले को मैं पीचे हुक बाला बिला उसकी गले की डिजान में बना रही हूं पीचे हुक होंगे इस गले में अगर आप आगे करना चाहती तो इससे कटना करें इसमें पीचे हुक लगांगे इसल्ए में यहां से सीधा च्वक से निशान कर देती हूँ को कि लाट अं अम आधि है कि हमके हुट लगाने है तो इसल्ए हमने सलिए हमने लिगक कर दिया है अगर आप कि इसे मैंने कट कर दिया है कि यह मैंने हुक की काज की पट्टी ले लिए हमें इसे यहां से अटेच कर दूंगी कि यह हमारी काज की पट्टी है कि इस तरीके से अंदर जिसे फोल कर देना है कि यह हमारी हुक की पट्टी है इसे भी इसी तरीके से लगा लेना है कि देखी दूनों पट्टियों के मैंने यह हुक की पट्टी है काज की सौरी इस पिर मैंने काज भी बना लिए मसीन से और यह आप देगी में इस तरीके से रखूंगे मैंने दुना पट्ट्रों को टेज कर लिया है इसे इस तरीके से प्लट के उर्टा रखना है यह हमारा बौडर है बिलाउज का आप मैंसे बाजुkemहीं नहीं लगाँगी। इसे मैं गले में उसकर रहु है। इस तरीके से रखना है अपको। इस तरीके से सिलाइं लगा लेनी है। इस तरीके से, ये बॉर्डर हमारा blas में निकलाता है। उसे मैं गले में डिधियन मिना रही हू writes इस तरीके लिए हमें इस तरीके से फोल्ड कर दूंगी अगर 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 इसे यहां से अंदर की सट फोल्ड करूंगी इस तरीके से और सिलाह लगा लिए दोनों तरफ किनारियों पर दोनों किनारियों पर मैं सिलाह लगा लेनी है देखिए मैंने सिलाह लगा कर यहां पर यह लेस भी लगा दिया है और हुक भी लगा के और यहां पर मैंने डूरी भी लगाई है यह दिकी लेस कितनी प्यारा लुक दे रहा है इससे यहां पर मैंने बटन भी लगा लिए इस प बहुत ही प्यारा लुग देगा कि यहां पर मैंने डूरी को भी अटेच्च कर दिया है कि अधि कितना प्यारा भी से बनके तयार है हमारा गले का आपको मारा गले की डिजान कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और लाइकर दीजे मेरे चैनल को और आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब पर दीजिए और आप ऐसे प्यारे प्यारे गले की डिजान सीखना चाहती है पहनना चाहती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब पर दीजिए इसे कि मेरी वीडियो के नोच्ची पिक्षे से सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप आप अच्छी वीडियो देख सके इती की ब्लाउट हमारा बन के त्यार है गले की डिजान बहुत ही फारा लुक देता यह पेन के बहुत कि एक करता है